नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? मैं आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। आज हम बात करने वाले हैं सीईटी के बारे में, ठीक है दोस्तों। सीईटी के बारे में आपको बताया जाएगा कि कितने नंबर पर कितने नंबर लाने होंगे कि आप सीईटी पास कर सको, ठीक है। या बोलो सीईटी की कट ऑफ, सीईटी की कट ऑफ या सीईटी में कितने नंबर लाएं जिससे आप पास कर सको। तो इसके लिए आपको पूरा डिटेल में बताया जाएगा। कहने का मतलब ये है, अगर आप ढंग से इस वीडियो को देख लोगे तो आपको सीईटी के बारे में, मतलब नंबर के बारे में कोई अदर वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको पूरे डाउट्स क्लियर कर दिए जाएंगे, ठीक है दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें नए नए अपडेट के लिए, ठीक है दोस्तों। और कोई भी डाउट हो तो हमको कमेंट बॉक्स आपका खुला ही है, कमेंट बॉक्स जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपका हर कमेंट का जवाब दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। आपके सीईटी संबंधित सब डाउट्स क्लियर हो जाएंगे इसी वीडियो में, ठीक है दोस्तों। तो हम आपका वक्त ज़ाया न करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो आपका प्रत्येक बच्चे का एक ही एक ही सवाल आ रहा है कि sir कितने नंबर लाएं जिससे हम सीईटी पास कर सकें। सीईटी को पहले आपको समझना पड़ेगा, पहले आप समझ जाओगे सीईटी है क्या, तो आपको ये चीज़ पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर आपने ये जान लिया कि सीईटी है क्या। सीईटी एक कॉमन एग्ज़ाम है। जैसे क्या है कि हम करते हैं पीएचडी करते हैं, पीएचडी से पहले एक नेट की एग्ज़ाम होती है, या फिर हम नेट की एग्ज़ाम पास करेंगे तब हम पीएचडी कर पाएंगे, ठीक है। तो इसी की तरह मतलब कंपलसरी है, नेट करना कंपलसरी है उसके लिए। तो इसी के आधार पर सीईटी है। सीईटी में अगर आप कितने नंबर लाएं ये बोले, नंबर से इसका कोई मतलब नहीं, आप जितना नंबर लेके आओगे उतना आपके लिए फ़ायदा है, जितना नंबर लाओगे उतना आपके लिए बेनिफिट है। क्योंकि इसके बाद में कैटेगरी कैटेगरी हो जाएंगी अलग अलग। जैसे अभी भर्ती निकालनी पटवारी की, तो पटवारी में वो स्पष्ट लिख देंगे साठ परसेंट वाले बच्चे ही आवेदन करें। मतलब ऐसा नहीं है, ये एक क्या कंपलसरी टेस्ट है, ये इससे कोई नौकरी लगने वाली नहीं। इसके बाद में एक दूसरा टेस्ट होगा, उससे आपको पता चलेगा कि हाँ, जैसे पटवारी में बोल दिया कि साठ परसेंट साठ परसेंट वाले बच्चे ही इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो मतलब क्या है कि एक सरकार का ही एक मतलब क्या है कि जो पेपर आउट है रहे नहीं, उनको रोकने का एक तरह से एक बहुत अच्छा कदम है। किस लिए?
कि अगर आपके फिर उसमें क्या फिक्स साठ परसेंट वाले कितने बच्चे हैं, एक लाख बच्चे हैं जैसे एक लाख बच्चों की एक ही सिटी में पूरी एग्ज़ाम की व्यवस्था कर दी जाएगी। जयपुर में पूरा एग्ज़ाम हो जाएगा तो वहाँ क्या है कि एक लाख बच्चों की व्यवस्था भी अच्छी हो जाएगी। तो उसके लिए क्या है कि उनको ज़्यादा प्रिपरेशन करना नहीं पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, बात आपके समझ में आ रही है, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। ठीक है, आगे बात रही आपकी, आप जैसे इसमें एक भर्ती नहीं है, ग्राम सेवक है, कांस्टेबल है, काफ़ी भर्तियाँ हैं। आप जैसे नंबर लाओगे उसमें पहले दे दिया जाएगा कि ग्राम सेवक में साठ परसेंट वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं या पचास परसेंट वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो पचास परसेंट वाले जिसके पास अगर पचास परसेंट से ऊपर ना अंक होंगे वो तो अप्लाई कर देगा, जिसके पचास परसेंट अंक नहीं होंगे तो वो तो भर ही नहीं पाएगा ना, तो वो भीड़ तो ख़त्म हो गई। ये भीड़ को ख़त्म करना है एक तरीक़ा से, क्या है कि इससे भीड़ ख़त्म हो जाएगी। बच्चे क्या है कि वो साइड जितने वो वो पूरा रेशियो निकाल लेंगे कि हमको पचास हज़ार बच्चे बुलाने हैं, तो पचास हज़ार में कितने परसेंट से कितने बच्चे आ रहे हैं कि उनके पास पूरा आंकड़ा हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये बात मैं उम्मीद करता हूँ आपको खूब समझ में आ रही होगी। इसमें खोल खोल के आपको कोई भी यूट्यूबर नहीं समझ आएगा। ठीक है दोस्तों, और मतलब क्या है कि आप तो अब कहने का तात्पर्य यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाओ, जितना नंबर लाओगे आपको उतना ही बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, आप हम ये उम्मीद करते हैं कि आप इतने नंबर लाएं कि आपकी आने वाली कोई भी भर्ती हो उसमें आपको ज़रूरत ना पड़े कि इसमें आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ऐसा कोई आपके फॉर्म के सामने नहीं आना चाहिए। ठीक है, आप जितना नंबर लाओगे उतना ही आपको बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, आप अच्छे नंबर लाओगे तो प्रत्येक भर्ती में आप फॉर्म अप्लाई करोगे, आप आराम से आपका लेवल निकल के आ जाएगा। आप जितनी भी इसके दायरे में जो भर्तियाँ आ रही हैं वो पूरे का लेवल निकल के आ जाएगा कि आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। आपका क्या है कि पूरे डाउट्स क्लियर ही हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो कहीं कोई वीडियो देखने की इसके बाद में आवश्यकता है नहीं। आप तो तैयारी करो सीईटी की, खूब तैयारी करो और ज़्यादा से ज़्यादा जितने ज़्यादा आप अंक लाओगे उतना आपके लिए बेनिफिट है। बोलने को तो इसके बारे में और भी मैं बहुत कुछ बोल सकता हूँ, लेकिन समझदार के लिए तो इतना ही बहुत है। समझ गए हो कि कहना क्या चाह रहे हैं sir जी। ठीक है, बाकी और भी आपको एग्जाम्पल दे दूं कि उसमें ये कंपलसरी टेस्ट होता है उसके बाद में होता है, वो कोई मायने नहीं रखता। कहने का तात्पर्य यही है, ये कंपलसरी टेस्ट है, ये ऐसा कंपलसरी टेस्ट है जिसमें आप जिसमें आप जितना ज़्यादा अंक लाओगे उतना ही आपको आने वाली एग्ज़ाम में बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, बहुत बहुत बढ़िया स्कीम है सरकार की, इसका फ़ायदा उठाओ बढ़िया तरीके से, जिससे क्या है कि आपके कोई आगे वाली और कोई vacancy आवे उनमें कोई परेशानी नहीं आवे। ठीक है दोस्तों, जय हिंद जय भारत। आराम से तैयारी करो और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। ठीक है दोस्तों, नमस्कार।